मेरे सारे वीडियो देखने के लिए जॉय औफ रिम्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ज़रूर हिट करें फॉर लेटिस्ट अपडेट्स है अप्रिवान माइनेम इस रिमी वेलकम तू जॉय औफ फ्रिम्स टाइटल से आपको देखके समझ में आ गया होगा कि आज में क्या बात करने वाली हूँ जी हाँ मेरे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए है और मैं बहुत ही जादा खुश हूँ और आप लोग को सब को थैंक यू बोलना चाहते हूँ आप लोग ने कितना मुझे प्यार दिया और कितना मुझे सपोर्ट किया इन सब चीजों में तो मैं दिल से आप लोग को थैंक यू बोलती हूँ और प्लीज आगे भी ऐसे ही सपोर्ट करते रहें और मैं बहुत ही ज़ादा खुश हूँ कि आप लोग ने मुझे इतना ज़ादा प्यार किया इतना ज़ादा सपोर्ट किया और इसी तरह आगे प्लीज करते रहेंगा और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा वैसे तो मैं इस चैनल को 2018 में ही मैंने स्टार्ट कर दिया था वगर मैं सिर्फ उसमें ट्रेवल व्लॉग की थोड़े बहुत डाला करती थी और उस टाइम पे मैं नहीं नहीं थी तो सीख रही थी कि कैसे कैसे डालते हैं वीडियो और कैसे एडिटिंग करते हैं क्या करते हैं तो जब मैं finally पूरा सीख गई सब कुछ फिर मैं सोची कि अब मुझे permanent इसमें YouTube में आ जाना चाहिए और मुझे अच्छे इंफॉर्मेटिज वीडियो सब के लिए बनाना चाहिए तो मेरे पास काफी सारे आइडिया आ चुके थे कि मुझे कैसे YouTube में आगे बढ़ना है और कैसे स्टार्ट करना है अपनी जर्नी को तो इसलिए फिर फाइनली में 8th of October 2019 में फिर मैंने फाइनली अपना चैनल ट्रेलर अपने YouTube चैनल पे डाला और अपनी इस जर्नी को स्टार्ट किया और विदिन 3 मंस मैं रेगुलर रही और विदिन 3 मंस आप लोग ने इतना मेरे वीडियो को पसंद किया इतना प्यार दिया कि मैं कि मैंने अपना चैनल कैसे स्टार्ट किया और क्यों स्टार्ट किया तो पहले तो मैं यह बता दूँ कि यह जो मेरा चैनल है जो मेरा पहला चैनल है वो कियारा के नाम से है कियारा टाइम लाइन करके जब कियारा पैदा हुई थी उसके बाद ही मैंने कियारा टाइम लाइन के नाम से मैंने channel start किया था कि उसमें मैंने सोचा था कि क्यारा की सारी activities मैं दिखाया करूँगी और क्यारा से related जितने भी videos होंगे मैं उसमें डाला करूँगी तो उस time पे मेरा इतना busy schedule हो जाता था कि मैं क्यारा को ले कर के कुछ वीडियोस बनाई ही नहीं पाती थी बस डेली वाले जो क्यारा की वीडियोस होते थे फ़नी फ़नी टाइप के बस में वो सब वीडियोस बनाने लगी थी तो वो सब वीडियोस बनाई मैं तो मैंने सारे वीडियोस यूट्यूब में डालना शेयर करूँ तो मगर फिर मैंने सोचा कि सारी आकिवीटिव के साथ इनफोर्मेटिव वीडियो भी मैं डालूँगी तो लोग इतने अच्छी तरीके से समझ नहीं पाएंगे तो मैंने सोचा क्यों ना मैं एक अपना चैनल बना हूँ जिसमें मैं सारी चीज़े क्यारा की भी डालूँ इनफोर्मेटिव वीडियो और मैं अपनी इनफोर्मेटिव वीडियो भी डालूँ क्योंकि लोग मुझसे भी बहुत सारे लोग मुझसे भी पूछा कर रहे थे कि मैं ये क्या करती हूँ, वो क्या करती हूँ, कौन से ब्रैंड के है, क्या है बहुत सारे लोग मेरे से question किया करते थे तो मैं को लगा कि Joy of Rims में मैं सारे informative वीडियो डालूगी और क्यारा के जितनी भी activities के जितनी भी चीजे रहेंगी, मैं क्यारा के timeline में डालूगी क्यारा timeline करके उसका YouTube channel है तो फिर इसलिए मैंने इस Joy of Rims को स्टार्ट किया कि सारे चीजों को मैं आप लोग के सारे शेयर कर सकूँ अपने सारे personal experience को आप लोग के सारे शेयर कर सकूँ जितनी भी चीजे हैं चाहे travel को ले करके, चाहे product को ले करके, even cooking को ले करके informative videos जितने भी हैं, जितनी मेरे पास knowledge है मैं सब आप लोग के सारे शेयर करना चाहती थी तो इसलिए मैंने Joy of Rims को बनाया क्योंकि बहुत सारे लोग मेरे साथ साथ क्यारा को भी videos में देखते थे तो बहुत जादा पसंद करते थे तो मैं को लगा कि यही right time है अपने viewers को बताना कि क्यारा का भी channel है, आप लोग उसको भी subscribe कर लीजे तो अगर आप लोग क्यारा को देखना चाहते हैं और तो आप लोग क्यारा time line को subscribe कर लीजे और उसे भी Instagram पे जरूर follow करिएगा तो यही था मेरा update thousand subscriber का की मेरा एक नहीं दो दो channel है तो आप लोग क्यारा time line को भी subscribe कर लीजे क्योंकि मुझे इतने अच्छे अच्छे viewers ने मुझे comment किये हैं मैं आज बो सब सारे चीज़े पढ़ना चाहती हूं कि मैं कितना appreciate हुई हूं इन सब चीजों को पढ़के और इसलिए मैं इतने अच्छे अच्छे वीडियो अभी ले करके आ रही हूं और आगे भी आते रहे मेरा जो वीडियो था तो उसमें उनोंने लिखा है how you get this knowledge you are from medical field तो मेरा इतना जादा knowledge देख के उनोंने सोचा कि मैं medical field की हूं वरना मुझे इतना जादा knowledge नहीं होता तो मैंने उनको बोला कि नहीं भाई नहीं मैं medical field की नहीं हूं बस मैंने research किया है और अपने अपने उपर उन सब चीजों को follow किया है और डॉक्टर से पूचा है फिर मैं यह सब चीजें ट्राइ करी हूं और इतना knowledge मुझे सिर्फ और सिर्फ रिसर्फ से मिला है second मेरा comment है जिनका comment मुझे बहुत ही जादा अच्छा रगाता अब तक का सबसे best comment है तो यह comment करते है drug daddy तो उन्होंने इसी video पे same video पे जो मेरा hair fall वाला video है उसी video पे उन्होंने लिखा है you are looking like a film celeb in this video oh my god thank you drug daddy जी आप आपको में film celeb की तरह लगने लगी तो film celeb आपको किसकिच ऐसे लगते है आपने मुझे इतना अच्छा compliment दिया है उसके लिए thank you thank you so much तो आगे भी मुझे ऐसे ही अच्छा comment आप करते रहें तो मैं और भी जादा अच्छा फील करूंगी और मेरा third comment है Rishika Jaiswal के लिए वो मेरी cousin है उसने लिखा क्या है मेरे commercial street वाले वीडियो में वाव ती awesome vlog and collection thank you Rishika और उसके बाद लिखी है मेरे लिए भी कुछ लियाना अरे भाई Rishika मैंने बोला अगर मैं तु तो मैं तुमें को सबको देना पड़ेगा अब सिर्फ तुम ही को नी तो मेरी family अब 1000 family बन चुकी है तो मुझे सबको मुझे gift करना होगा तो मेरा fourth comment है खुबसूरत जिन्दगी जी के लिए जिन्होंने लिखा है मेरे prestige वाले वीडियो में prestige कूकर वाला जो मेरा वीडियो थ तो मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि मेरा नाम जॉय नहीं है मेरा नाम रिम्मी है तो मेरे चैनल का नाम है जॉय ओफ रिम्स तो इसलिए आदे से जादा लोग पुझे जॉय जॉय करके लिखे हैं शैड वो लोग स्टाटिक मेरा नाम अच्छे से लग रहे हैं सुनते तो मैं आज बताती हूं कि मेरा नाम रिम्मी है और जो जॉय ओफ रिम्स है रिम्स उसका शॉर्ट फॉर्म है तो मेरा नेक्स्ट कमेंट है करन गोलु जी के लिए करन गोलु जी मेरी जो वीडियो कोई भी वीडियो में पोस्ट करती नहीं वो सबसे पहला व्यू उनका ही सबसे पहला लाइक उनका ही रहता है और सबसे पहला कमेंट भी उनका ही रहता है जादा तर मेरी वीडियो में ऐसा हुआ है सारी वीडियो में जादा तर वीडियो में मेरे हुआ है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि बाकी सब लोग ने मेरे चैनल को सिर्फ सब्सक्राइब क उन्होंने करन जी ने में को लगता है कि बैल पे भी बटन दबाया है अगर आप लोग बेल पे अगर नहीं बटन दबाया है तो अभी आप लोग जरूर क्लिक कर दीजे तो आप लोग को भी notification सबसे पहले मिल जाएगी तो thank you करन जी आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देखते हैं, like करते हैं, comment करते हैं मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और मेरा next है Happy Mommy Vlogs के लिए तो thank you आप मुझे इतना ज़्यादा support करने के लिए और इतना ज़्यादा मेरी काम को appreciate करने के लिए thank you, thank you so much आभा और हमेशा मेरी वीडियो में आप बहुत अच्छे अच्छे comment करते हो तो अभी जो मेरा recent video था photo shoot से related, उसमें आपने मुझे comment किया था, very very helpful video in me, loved her cute clicks तो thank you so much आभा रगता है, और फिर next comment है, मेरी anniversary lookbook को देख करके अंकित बिष्ट जी बोलते हैं, वाव सिस्टर such an amazing blog surely you will gonna succeed one day it's so professional and informative helpful, keep going keep going keep growing all the best thank you so much अंकित जी आपने इतना अच्छा comment किया मुझे, और फिर मेरा next comment है, या कैसे जी के लिए जिन्होंने लिखा है nice shopping and sharing बहुत fast आप grow करेंगी thank you so much विकास जी, आपने इतना अच्छा मुझे comment किया, मैं आपका comment पढ़के, मैं बहुत जादा appreciate, feel कर रही थी फिर मुझे next comment, Christmas celebration पे आया है, इनास फैंजी का जिन्होंने लिखा है, oh my god you look like a college going girl and I am strange that you are a mom too, oh oh मैं यह कमेंट पढ़ने के बाद सबसे पहले बहुत जादा है, see you नास जी, तो thank you so much, इतना अच्छा कॉप्लिमेंट मुझे दिया आपने तो मुझे बहुत जादा अच्छा लगा कि मैं आभी भी college going girl जैसे दिखती हूँ, तो guys comment तो बहुत सारे आए हैं, तो इतनी सारे comment तो मैं आप लोगो पढ़ के नहीं दिखा सकोंगी, जो मेरे लिए बहुत ही जादा special comment रहे हैं, वही सब आप लोगों के सामने पढ़ के आप लोगों को बताई हूँ शेयर करिएगा, तो चलिए मैं इस वीडियो को यही पर खतम करती हूँ और मिलती हूँ अपने next वीडियो में, till then, okay, bye bye